आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ प्रेशर कुकर में बनने वाला बहुत ही टेस्टी pulav. हम इसमें सब्जियों का भी इस्तेमाल करेंगे और साथ के साथ इसमें Paneer भी डालेंगे। ये pulav बहुत ही अलग और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए आज की ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं आपको सबसे पहले मिल सके।
रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हम Rice को भिगो कर रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ cup ले लिया है बासमती Rice, जिसे हम पानी के साथ पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो इसे हमें सोक करना है, तो इसमें हम पानी डाल देते हैं, एनफ पानी डाल दें इसमें और इसे हम पंद्रह मिनट के लिए पानी में रहने देंगे और जब हमें इस्तेमाल करना होगा तो धोकर इस्तेमाल करेंगे। इधर हम प्रेशर कुकर को गर्म कर लेंगे। तो कुकर को अच्छे से गर्म कर लें और जब कुकर गर्म होगा तो हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। तेल को भी हम अच्छे से गर्म करेंगे। तो जैसे ही तेल अच्छे से गर्म होगा हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे मैंने लिए हैं लौंग, काली मिर्च और इसी के साथ मैंने हरी इलायची ली है। बहुत ज़्यादा खड़े मसाले हम इसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे। लौंग से और हरी इलायची से और साथ के साथ काली मिर्च से जो pulav का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसी के साथ मैंने इसमें डाल दिया एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा को और बाकी चीज़ों को भुनने देंगे और साथ ही इसमें डाल देंगे एक यहाँ पे सूखी लाल मिर्च, कसूरी मेथी डाल देंगे एक बड़ा चम्मच। इन सारी चीज़ों को हम थोड़ा सा भून लेते हैं। तो इनको सबको भून जाने दें हल्का सा। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन घिसा हुआ। तो मैंने लहसुन को और अदरक को घिस लिया है एक बड़ा चम्मच। इसे हम इसमें ऐड कर देते हैं और इसे भी थोड़ा सा हम फ्राई होने देंगे। तो हल्का सा इसे भी हम भून जाने देंगे। जैसे ही अदरक लहसुन हल्का भुन जाएगा तो हम इसमें ये प्याज डाल देंगे। प्याज को आपको स्लाइसेस में कट करना है। एक medium साइज़ की प्याज डाल देंगे स्लाइसेस में कटी हुई। प्याज को भी हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। प्याज को आप पहले से बहुत ज़्यादा नहीं भूनें क्योंकि हम सब्जियों के साथ भी इसे फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं प्याज हल्की सी भुन गई है। अब हम इसमें सब्जियां डाल देंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जियां डाल सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे Capsicum ली है, तो यहाँ पे आप कोई भी Capsicum ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीनों कलर की Capsicum ली है। इन सब Capsicum से जो है फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और खुशबू बहुत अच्छी आती है रेड बेल पेपर और येलो बेल पेपर Capsicum से। इसी के साथ दो हम यहाँ पे हरी मिर्च डाल देंगे इसमें और Broccoli डाल देंगे एक चौथाई cup. आप जैसा कि मैंने बताया कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। इन सबको हम फ्राई कर लेते हैं दो तीन मिनट के लिए। तो इसे लगातार आप चलाते रहें और दो तीन मिनट के लिए इसे फ्राई कर लें। सब्जियों को हमें हल्का हल्का फ्राई करना है, इतना ही आप इसे भूनें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्जियाँ हमारी अच्छे से भुन रही हैं। अब हम इसमें Paneer डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे हंड्रेड ग्राम लिया है क्यूब्स में कटा हुआ Paneer. तो ये सारा Paneer डाल देंगे। आप चाहें तो Paneer को अलग से भी फ्राई करके ले सकते हैं। Paneer को भी हम थोड़ा सा इसमें फ्राई कर लेंगे। Paneer इन्हीं के साथ फ्राई हो जाएगा तो हम इसे चला लेते हैं अच्छे से। इन सब के बाद हम इसमें मसाले डाल देते हैं। तो मसालों में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसमें बहुत ही कम मसाले इस्तेमाल होंगे क्योंकि ये pulav है। इसी के साथ हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। तो यहाँ पे आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और वन फोर्थ टीस्पून यानी बहुत ज़रा सा सा हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर।
इन सबको हम हल्का सा भून लेते हैं क्योंकि हमने इसमें मसाले डाले हैं, इनका कच्चापन निकाल लें और Paneer भी भुन जाएगा साथ के साथ। अब हम इसे ढककर भूनेंगे। आप चाहें तो थोड़ा पानी डाल सकते हैं अगर मसाले जल रहा हो तो। तो यहाँ पे मैंने इसे ढक दिया दो एक मिनट के लिए और आप देख सकते हैं हमारे जो मसाले अच्छे से भुन गए हैं, Paneer भी फ्राई हो गया है। अब हम इसमें दही डालेंगे लास्ट में। तो यहाँ पे एक 3/4 cup आपको डालनी है दही। एक cup से थोड़ी कम मैंने दही इस्तेमाल की है। दही को अच्छे से पहले फेंट लें फिर इसमें ऐड करें, नहीं तो फिर दान, दही के दाने दाने दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे दही डालने के बाद भी मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें चावल डाल देंगे। जब दही आपको दिखाई नहीं देगी फिर उसके बाद ही आप इसमें चावल ऐड करें। तो दही जब अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए आपको चावल ऐड करने हैं, जिन्हें मैंने वॉश कर लिया है अच्छे से। और इसमें 2 cup हम पानी डाल देंगे। जितने मैंने Rice लिए थे उसका आधा और पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। 1.5 cup Rice के लिए हमने इसमें डाला है 2 cup पानी। इसी के साथ हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो इसमें ये नमक ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस आपको इसमें सीटी देनी है, इसके अलावा हम इसमें और कुछ नहीं करेंगे। इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद प्रेशर कुकर को बंद करेंगे और इसमें 2 विसिल आने देंगे हम हाई फ्लेम पर। तो इसका ढक्कन बंद कर दें और हाई फ्लेम पर 2 विसिल लगा देंगे। तो गैस को हम कर देते हैं हाई। 2 सीटी लगने के बाद आपको इसका ये जो प्रेशर है खुद से निकलने देना है, आपको प्रेशर खुद नहीं निकालना है। जब इसका खुद ब खुद प्रेशर निकल जाएगा उसके बाद ही आपको इसका ये ढक्कन खोलना है। तो जब प्रेशर निकल गया फिर मैंने इसका लीड खोला है और आप देख सकते हैं चावल हमारे बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए एकदम खिले खिले पके हैं। हमने इसे प्रेशर कुकर में बनाया है तब भी आप देख सकते हैं चावल एकदम खिले खिले हैं। आप भी इस टेस्टी और हेल्दी पुलाव की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।